Hello traders, welcome back to my channel. और आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं दो चीज़ें। सबसे पहली बात जो है, अपडेट लेके आए हैं, बहुत लेटेस्ट अपडेट है ये, सब लोगों के लिए ये बहुत हेल्पफुल होने वाला है ये वीडियो। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और चैनल पे नए हैं तो यार सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। तो और सेकेंड जो अब मैं बात करने वाला हूँ वो ट्रेड से रिगार्डिंग होने वाला है, कुछ डिस्कस करने वाले हैं उसके लिए, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मतलब ट्रेड कर रहे हो बहुत टाइम से तो आपको डेफिनेटली पता होगा कि मुहूर्त ट्रेडिंग कुछ एक है, ठीक है। मुहूर्त ट्रेडिंग आपका साल में एक बार होता है, जिसका मतलब क्या होता है जो दिवाली के टाइम पे आपको सिर्फ एक घंटे का मतलब ट्रेड करने का मौका मिलता है यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं कुछ आपको बता देना चाहता हूँ कि वो मुहूर्त ट्रेडिंग कब होने वाला है, कौन से दिन होने वाला है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं ये जो मुहूर्त ट्रेडिंग है आपको ये मंडे 24 अक्टूबर को ये देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे आपका जो प्री ओपनिंग सेशन है इक्विटी का, यहाँ पे एक बार देख लीजिए, इक्विटी, ये एफ एन ओ सेक्शन, कमोडिटी और करेंसी, इसका प्री ओपनिंग सेशन वगैरह कुछ नहीं है। जो इसका प्री ओपन सेशन इक्विटी है, इसका मतलब ये सिर्फ आप देख सकते हो, आप एज it is जैसा नॉर्मली 9 से 9:15 के बीच में जो प्री ओपनिंग सेशन रहता है आप उसमें ट्रेड नहीं ले सकते हो। यहाँ पे भी सेम 6 बजे से 6:15 के बीच में आप ट्रेड नहीं ले सकते हो। रेगुलर ट्रेड में यहाँ पे रेगुलर मतलब क्या होता है जो कि आप ट्रेड कर सकते हो 6:15 से आपका जो है ट्रेडिंग स्टार्ट हो जाएगा 7:15 तक, एक घंटे का आपको टाइम मिलेगा। यहाँ पे आप तो पैसा गवाओगे या फिर पैसा कमाओगे, ठीक है। एक घंटे का मतलब ये सेशन होने वाला है। इसका मतलब आप वॉलेटिलिटी का थोड़ा सा सोच समझ के यहाँ पे ट्रेड करना, क्योंकि वॉलेटिलिटी बहुत कम रहने वाला है, क्योंकि भाई ऐसे दिन पे कौन ट्रेड करता है, है ना, लॉजिकल वाली चीज़ है। अब पोस्ट मार्केट का अगर हम बात करेंगे 7:25 से लेकर 7:35 तक का हमें देखने को मिलेगा। और ट्रेड मॉडिफिकेशन जो है ये सब चीज़ें यहाँ पे आपको दिख रही है। तो अब हम आते हैं नीचे की तरफ। यहाँ पे जो धन जो है और एक हमारे लिए एक बहुत ही अच्छा सरप्राइज लेके आया है या फिर ऑफर लेके आया है, कह सकते हैं वन डे का ऑफर है। यहाँ पे आपको जीरो ब्रोकरेज आपको धन जो है यहाँ पे आपको फैसिलिटी दे रहा है। मतलब वहाँ पे उस दिन आप, आप जो भी ट्रेड करोगे वहाँ पे आपको कुछ भी ब्रोकरेज नहीं देना पड़ेगा। आप देख सकते हो अगेन टाइमिंग जो है मंडे को है ये ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर छः पंद्रह से लेके 7:15 तक का, ठीक है। यहाँ पे आपका कोई ब्रोकरेज चार्ज नहीं लगने वाला है, ठीक है। आप यहाँ पे जो है अगर आप ट्रेड सेटअप, आपका जो भी ट्रेडिंग सेटअप है उसके साथ अगर आप सेल्फी उठाना चाहते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको बस टैग कर देना है एट the rate Dhan H Q पे, ठीक है। और उसके साथ क्या होगा, आपको कुछ गुडीज़ भी इनके तरफ से आपको जो है फ्री मिलेंगे, ठीक है। तो ये जो आपको हैशटैग है ये आपको ट्विटर पे शेयर करना है, अपना जो ट्रेडिंग सेटअप है और सेल्फी के साथ जो है ये आपको ट्विटर पे जो है शेयर करना है और आपको जो है गुडीज़ मिलने का चांसेस मिल, मतलब हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आप सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई है, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा इन्होंने जो है लेके आए हैं ऑफ़र, मतलब ब्रोकरेज नहीं लगने वाला है, आप देख सकते हो। यहाँ पे लिखा है क्लियरली कि एक बार अगर आप ऑर्डर प्लेस करते हो तो आपको ब्रोकरेज में डेबिट दिखेगा, बट धन जो है आपका रिवर्स कर देगा ब्रोकरेज, ठीक है। और आपका जो लेजर सेक्शन है वापस में आपका जो वो डिडक्ट हुआ होगा वो आपको वापस से मिल जाएगा, ठीक है। और ये जो है, ये अगर आप इसको जल्दी से ग्रैब करना चाहते हो इस ऑफर को, जीरो ब्रोकरेज को, अगर अभी तक आपने धन पे डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो जल्दी से हमारे लिंक के थ्रू अकाउंट ओपन कर ले। इसका जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। अकाउंट ओपनिंग के साथ आपको बहुत सारी चीज़ें आपको मिलती है, जैसे कि पीडीएफ्स हो गया, प्रीमियम पीडीएफ बुक्स हो गया, वीडियोस हो गया, और साथ ही साथ हमारा जो टेलीग्राम चैनल है वो भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में ज्वाइनिंग के लिए मिल जाएगा। तो जल्दी से ज्वाइन कर ले। हम लोग बस लिमिटेड हंड्रेड मेंबर्स ही रखने वाले हैं, उससे ज़्यादा नहीं रखने वाले हैं। तो जल्दी से अगर अभी तक अपने अकाउंट ओपन नहीं किया तो कर लो ओपन, ठीक है। और अब बात करते हैं ट्रेड की। तो अगर आप इंस्टाग्राम पे हो तो ये मैंने पोस्ट डाला हुआ था 16 तारीख के आसपास, आप देख सकते हो। 16 तारीख को मैंने यहाँ पे Bharti Airtel 60 minute time frame का मैंने यहाँ पे बोला था। प्राइस जब था यहाँ पे आप देख सकते हो 766.50 के आसपास जो है इसका प्राइस था, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो। और हम लोग चलते हैं डायरेक्टली चार्ट पे। तो आज जो है ये मैंने वन आवर का टाइम फ्रेम लगा के रखा है और यहाँ पे देखिए प्राइस अभी भी ये चल रहा है और यहाँ पे समथिंग अभी 783 के आसपास जो है अभी प्राइस चल रहा था, ठीक है। इसका मतलब आप देख सकते हो कि हम लोगों ने यहाँ पे एंट्री कब रखा था 766 के आसपास, और यहाँ पे आप देख सकते हो 763 से मतलब 783 का मूवमेंट आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है दो दिनों में। ये मैंने जो है अपना टेलीग्राम चैनल पे भी अपडेट कर दिया था। मैं आपको एक बार दोबारा से अपना टेलीग्राम चैनल जो है यहाँ पे दिखा रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, इसको मैं थोड़ा सा और बड़ा कर दे रहा हूँ, ठीक है। इसको मैं यहाँ पे फाइंड करता हूँ भारती एयरटेल। हाँ, तो वापस अभी हम लोग आ चुके हैं भारती एयरटेल पे। आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे यहाँ पे ऊपर में देखिएगा, नोटिस कीजिएगा, अक्टूबर 12 को ही मैंने इसका एनालिसिस डाल दिया था ग्रुप पे। यहाँ पे आप देख सकते हो जो भारती एयरटेल है यहाँ पे कुछ एडिट वगैरह नहीं हुआ है। यहाँ पे आपको मैंने क्लियरली 765 पे एंट्री करने बोला था और मैंने आपको याद भी दिला दूं कि मैंने 763 में एंट्री लिया था और स्टॉप लॉस जो था 757.75 था। पहला टारगेट मेरा 773 और दूसरा टारगेट 781, जो कि टारगेट वन टारगेट टू दोनों हिट हो गया। और मूव देखिए 762 से लेके 783, मतलब अगर मैं इसको मेज़र करूं तो मुझे कुछ इस तरीके का नज़र आएगा। यहाँ से मैं मेज़र इसको करता हूँ तो देखिए थ्री परसेंट आपको यहाँ पे मूव देखने को मिल रहा है, वो भी सिर्फ दो दिनों में, ठीक है। तो ये रहा भारती एयरटेल का एनालिसिस। और दूसरा जो है मैंने यहाँ पे जो अपना रिसर्च दिया था एसबीआई लाइफ दिया था। एसबीआई लाइफ में आप देख सकते हो यहाँ पे मैं जो है, हाँ और एक चीज़ मैं भूल गया आपके साथ में शेयर करने के लिए, जो भारतीय एयरटेल है, जो मैं आपको डायरेक्टली अपना रिसर्च वाले जो है मतलब यहाँ पे अपडेट वाले सेक्शन पे ही लेके आता हूँ। यहाँ पे मैं कंटिन्यूसली अपडेट करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए आज जो ही मतलब जैसे ही मार्केट खुला यहाँ से मूवमेंट स्टार्ट, मतलब ये फाइव मिनट का जो है कैंडल है, यहाँ पे आप देख सकते हो किस तरीके का मूव जो है यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा सा लिखा भी है, मैंने मैं झुकेगा नहीं साला फ्लावर समझे क्या फायर है मैं, ठीक है। तो इस टाइप का मैंने यहाँ पे कुछ <laughs> लिखा है। और यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये जो है आज का जो है टॉप ट्वेंटी गेनर और लूज़र था। और यहाँ पे जो मेन चीज़ क्या होता है ना कि आप जो रिसर्च करते हो, जो आप स्टॉक को फाइंड करते हो इतने सारे स्टॉक में से, और आपका जो सिलेक्टेड स्टॉक वो अगर इस तरीके का जो रैंक वन में आता है, वो जब देखने को मिलता है ना तब मज़ा ही अलग लगता है। तो ये इस तरीके का एनालिसिस आपका ये प्रूफ करता है कि आपका एनालिसिस का जो एक्यूरेसी है काफ़ी मतलब एडवांस हो चुका है। धीरे धीरे आप चीज़ों को सीख रहे हो, कर रहे हो, ठीक है। आप पहले से मूवमेंट को प्रेडिक्ट कर पा रहे हो, वो चीज़ मेरे कहने का मतलब है कि आपको पता लग रहा है कि भाई कहाँ से मूव करने वाला है और कितना मूव करने वाला है, ये भी आपको पता है। तो इस बेसिस पे ही तो मैंने यहाँ पे भारती एयरटेल पे एंट्री स्टॉप लॉस मेंशन करके रखा था। पहले पहले तो लगा था भाई एंट्री मिस हो गया, बहुत सैड सा यहाँ पे लगा, बट फिर जब भारती एयरटेल ने लो लगाया तब यकीन हुआ कि अब तो ये फटने वाला है ऊपर की तरफ। तो आज आप देख सकते हो किस तरह ऊपर की तरफ फटा है। यहाँ पे आप देख सकते हो भारती एयरटेल रैंक वन पे, पहले रैंक टू पे था बट इतना जल्दी फिर से मूव आया, फिर ये रैंक वन चला गया। तो इस तरीके का जो है मूव ना बहुत अच्छा लगता है। अब बात करते हैं दूसरा, जो मैं आपको इक्विटी सेक्शन नहीं उसी पे ही ले आता हूँ, नहीं इक्विटी भी बात कर लेते हैं। चलिए, बहुत एक्साइटेड फील कर रहा हूँ आज, मतलब इतना मार्केट आज अच्छा गया है कि क्या ही बोले। चलिए हम लोग बात करते हैं एसबीआई लाइफ के स्टॉक के बारे में। एसबीआई लाइफ यहाँ पे आप देख सकते हो, इसको मैं थोड़ा सा स्क्रीन हटा रहा हूँ ताकि यहाँ पे जो है मैं आपको वापस से एसबीआई लाइफ में आपको लेके चलूँ। ये देखिए, ये मेरा एसबीआई लाइफ, ये वन आवर का टाइम फ्रेम है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि एंट्री जो था मेरा 1167 के अराउंड था, ठीक है। ये ये भी एनालिसिस जो है मैंने अक्टूबर 12 को ही दे दिया था, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हो 1167, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जो है एक हॉरिजॉन्टल लाइन प्लॉट कर देता हूँ जिससे कि हमें पता चल सके कि वन वन सिक्स सेवन कहाँ पे पड़ रहा है। इसको मैं ऑफ कर देता हूँ।
ओके, यहाँ पे जस्ट जस्ट यहाँ पे जस्ट मैंने जो है लाइन के जस्ट ऊपर से ही यहाँ से लो लगाया, उसके बाद मार्केट देखिए कितना अप मूव दिया आसपास यहाँ पे, यहाँ तक जो है वो हाई लगाया। तो आप देख सकते हो सेवनटीन्थ को हमें एंट्री मिला था और मैंने ट्वेल्व को यहाँ पे एनालिसिस दे दिया था। यहाँ पे आप देख सकते हो ट्वेल्थ को ही मैंने एनालिसिस दे दिया था एस बी आई लाइफ में आपको कहाँ एंट्री करना, स्टॉप लॉस क्या होगा। और यहाँ पे देखिए बस जो हम लोग का एंट्री जस्ट मतलब क्या ही बोलूँ, मतलब कुछ पैसे से यहाँ पे आप एंट्री और यहाँ पे देखिए मूव देखिए, अगर मैं इसका मूव को मेजरमेंट करूँ तो ये इसका कुछ इस तरीके का होगा। आप देख सकते हो फाइव परसेंट का मूव मिला है आपको यहाँ पे सिर्फ दो दिनों में, सेवनटीन्थ और एटीन्थ। आज एटीन्थ है, एटीन्थ को ये देखिए हाई लगाया था इतना। तो आपको और क्या चाहिए इस तरीके का अगर आप एनालिसिस कर पा रहे हो, बहुत पहले से आइडेंटिफाई कर पा रहे हो। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मेरा सेकंड टारगेट ऑलरेडी हिट हो चुका है। तीसरा टारगेट जो है मेरा ट्वेल्व थर्टी एट था, वो हालांकि हिट नहीं हुआ, बट क्या पता भाई अगर हो जाएगा। और कितने दो दिन हम लोग का दो दिन में ही टारगेट टू हिट हो गया, मतलब आप देख सकते हो फाइव परसेंट का अप मूव आपको देखने को मिल रहा है, और क्या चाहिए। नेक्स्ट स्टॉक आते हैं भाई हम लोग। हाँ, और एक चीज़, हम लोग का जो एस बी आई का लाइफ है ना, ये भी आया था हमारा रैंक पे, बट उसका शायद मैंने स्क्रीनशॉट नहीं लिया, कोई बात नहीं, मैं एडिटिंग का टाइम पे डाल दूंगा। तो अब आते हैं तीसरा स्टॉक, वो है सेल। ये रहा सेल, ठीक है। ये मैंने अक्टूबर नाइन को इसका जो है एनालिसिस डाला था। अब आते हैं यहाँ पे भी SAIL, steel authority of India. तो यहाँ पे हम लोग सेल का जो है यहाँ पे हम देख लेते हैं, एंट्री देख लीजिए एक बार, जो इसका एंट्री है 76.20। यहाँ पे भी एक लाइन प्लॉट कर देते हैं और यहाँ पे हम लोग कोऑर्डिनेट डाल देते हैं 76.20, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये प्राइस आया था सेवनटीन्थ अक्टूबर को। यहाँ ये जो ट्रेडिंग जो व्यू है इनका थोड़ा सा ये जो है डाटा ग्लिच है यहाँ पे, जो मैं सॉफ्टवेयर यूज़ करता हूँ ट्रेड टाइगर है, उसमें एक्यूरेटली सारी चीज़ें दिखाती है। तो यहाँ पे जो है थोड़ा सा हम लोग का एंट्री यहाँ पे आपको गैप दिखेगा, बट ये एक्चुअली एंट्री हो चुका था, ठीक है, एंट्री हो चुका था। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 76.20 से आपको यहाँ पे seventy eight, seventy nine point two zero के आसपास यहाँ पे हाई आपको नज़र आते हुए दिखेगा। ये देखिए इतना तक जो है इसने प्राइस हाई लगाया। अगर आप इसको मेज़र भी थोड़ा सा कर लें कितना मूव है, ठीक है, तो ये देखिए 3.69% के आसपास यहाँ पे आपको मूव देखने को मिल रहा है। भाई और क्या चाहिए इस तरीके का स्टॉक में अगर इतना मूव भी मिल रहा है आपको तो क्या कहना। तो देखिए इक्विटी में सबसे बड़ा ज़रूरी है कि भाई आपका एक्यूरेसी लेवल कितना है, आप कितना एनालिसिस कर सकते हो, ठीक है। और, और एक मुझे स्टॉक याद नहीं आ रहा है, हाँ, और एक स्टॉक था जे एस डब्ल्यू स्टील, ठीक है, जे एस डब्ल्यू स्टील।
ये भी हम लोग को जो है टारगेट दिया है प्रॉपर। अब अभी हम लोग टेलीग्राम पे चलते हैं, हम लोग टाइप करते हैं जे एस डब्ल्यू स्टील। ये देखिए सबसे पहले ही आ गया। इसका मैंने एंट्री रखा था six two seven point nine zero, ठीक है, हम लोग सेट कर देते हैं six two seven point nine zero. ये देखिए ये था हम लोग का एंट्री और स्टॉप लॉस जो था यहाँ पे आप देख सकते हो 619, जो कि गया ही नहीं है, ठीक है। और इसमें हम लोग का सबसे पहला टारगेट था क्या, six thirty six point one zero. आप देख सकते हो six thirty six point one zero पहला टारगेट हिट हो गया है। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा बीट रिस्क इसीलिए रखा था कि थोड़ा सा हम लोग को यहाँ पे सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रहा था, इसी वजह से मैं श्योर नहीं था, बट यहाँ पे थोड़ा सा रिस्क था, बट वही एसएल हम लोग ले मतलब ले सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत का बात नहीं है, ठीक है। लेकिन भाई मूव आना चाहिए, तो हम लोग का पहला टारगेट तो हिट हो गया, तो मे भी हो सकता है आने वाले दो तीन दिनों में भी ये टारगेट जो है हम लोग को जो है सेकेंड टारगेट जो है सिक्स फोर्टी फोर बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, यहाँ पे ही है, ठीक है, ईजिली हिट होने का चांसेस है। तो मेरे ये टोटल चार स्टॉक्स जो थे वो काफ़ी अच्छे बैक टू बैक मतलब हमें टारगेट देखने को मिले हैं। तो अगर आप मैं इस टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन होना चाहते हो तो हमारे अंडर पे एक डीमैट अकाउंट ओपन कर लीजिए और हमें इंस्टाग्राम पे जो है हमें कांटेक्ट कीजिए। ये जो है मेरा यहाँ पे इंस्टाग्राम आईडी आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो, मैं यहाँ पे जो है आपको लिंक देके आपको यहाँ पे ज्वाइन कर दूंगा। तो thank you so much video को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।